हाय गाइस, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एकदम क्रीमी और चीज़ी chicken sandwich बनाने की रेसिपी। बहुत ही माइल्ड मसालों के साथ ये sandwich बनती है। ख़ास तौर पर ये sandwiches बच्चों को बहुत पसंद आएगी और बच्चे तो बस खाकर दीवाने हो जाएंगे। साथ में बड़ों को भी बहुत पसंद आएगी। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार बनती है। तो चलिए इन sandwich को बनाना शुरू करते हैं और देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले एक गार्लिक बटर बना लेते हैं। उसके लिए four tablespoon melted salted butter लिया है मैंने और वन टेबल स्पून लेंगे चिली फ्लेक्स। इसी के साथ लेंगे वन टेबल स्पून बारीक कटा हुआ गार्लिक यानी कि लहसुन और वन टेबल स्पून लेंगे हरा धनिया और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो बस इसी तरीके से हमारी जो गार्लिक बटर है वो तैयार है। इसे हम अप्लाई करेंगे ब्रेड के ऊपर, इससे और भी ज़्यादा टेस्ट इन्हांस हो जाता है। बहुत ही मज़ेदार हमारी sandwiches बनेगी। तो इसे रखते हैं एक साइड पर और चलिए स्टफिंग बना लेते हैं। तो मैंने लिया थ्री टेबल स्पून तेल और इसे अच्छे से गर्म कर लिया। आप चाहें तो आधा तेल और आधा बटर भी यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ एक लार्ज साइज़ के प्याज को मैंने चॉप करके डाला है। इसे थोड़ा सा आप सॉफ्ट कर लेंगे। उसके बाद ऐड करेंगे chicken. तो chicken को आप सिंपली बॉईल कर लेंगे और इसके रेशे अलग कर लेना है। तो अढ़ाई सौ ग्राम मैंने chicken लिया था, इसे उबाल करके इसके रेशे को अलग कर लिया और बस इसे मिक्स कर देंगे। अब थोड़े थोड़े मसाले इसमें ऐड कर लेते हैं। बहुत ही हल्का फुल्का सा मसाला जाएगा। तो वन टेबल स्पून यहाँ पर डालेंगे रेड चिली फ्लेक्स, इसी के साथ डालेंगे one tablespoon black pepper powder यानी कि काली गोल मिर्च और वन टेबल स्पून नमक डाल देंगे। थ्री टेबल स्पून ले रही हूँ यहाँ पर मैदा और इसी के साथ डालेंगे दो सौ ग्राम मिल्क। ये नॉर्मल टेम्परेचर का मिल्क है, आप चाहें कच्चा पक्का कोई सा भी मिल्क इसमें ऐड कर सकते हैं। एक बार सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और जब मैदा पकने लगेगा तो मिक्सचर खुद ही गाढ़े होने शुरू हो जाएंगे। तो जब मिक्सचर थोड़े थोड़े गाढ़े होने लगे तो अब इसमें ऐड करूँगी एग क्यूब। मैंने चीज़ क्यूब इसमें ऐड किया, आप कोई से भी चीज़ इसमें डाल सकते हैं, लेकिन मैं क्यूब ही ऐड की थी। और दो टेबल स्पून डालेंगे फ्रेश क्रीम। अगर आपके पास क्रीम नहीं है या फिर आपके पास दूध की मलाई है तो वो भी ऐड कर सकते हैं या फिर आप स्किप भी कर सकते हैं। बस क्रीम डालने से थोड़ा सा रिचनेस आ जाएगा स्टफिंग के अंदर, तो मैंने क्रीम इसमें ऐड किया। तो मिक्सचर को तब तक पकाना है जब तक जो चीज़ मैंने डाला है वो अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाए। मैंने चीज़ क्यूब बस ऐसे ही डाल दिए थे, लेकिन आप चाहें तो इसे छोटे छोटे टुकड़ों में या फिर आप श्रेड करके चीज़ का इस्तेमाल करें, इससे जल्दी मेल्ट हो जाएगा। मुझे थोड़ा टाइम लग गया। तो बस sandwiches के अंदर डालने के लिए स्टफिंग तैयार है। फ्लेम को करेंगे टर्न ऑफ और एक ब्रेड ले लेंगे। ब्रेड में अब मैं फिल करूँगी वही मिक्सचर। तो थ्री टेबल स्पून मैं यहाँ पर डाल रही हूँ और इसे स्प्रेड कर लेंगे इवनली और थोड़ा मोटा लेयर रखेंगे chicken का। तो मैंने स्टफिंग भर भर के डाली थी, मैंने three tablespoon total stuffing डाली थी इसमें और मैंने प्रॉपर इसे इवनली स्प्रेड कर दिया। और स्टफिंग के ऊपर थोड़े से हरे धनिया डाल देंगे, लेकिन ये टोटली ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। और अब मैं ऊपर से डाल दूँगी ब्रेड के दूसरी स्लाइस। और अब ऊपर में अप्लाई करेंगे वही बटर गार्लिक, उसे अच्छे से अप्लाई कर लीजिएगा, इससे टेस्ट काफ़ी इन्हांस हो जाता है। बिल्कुल बटरी फ्लेवर होगा और गार्लिक फ्लेवर होगा, बहुत टेस्ट लगता है। मैंने एक साइड इसे अप्लाई किया था, आप चाहें तो दोनों साइड इसे अप्लाई कर लीजिएगा।
अच्छे से चारों कॉर्नर्स बस इसे लगा देना है और ऊपर से मैं डाल रही हूँ चीज़। तो मैं यहाँ पर चीज़ डाल रही हूँ। अगर आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं चीज़ को, लेकिन इससे चार चांद लग जाएंगे आपके sandwiches में। बस मैंने चीज़ डाला क्योंकि बच्चों को काफ़ी पसंद आता है चीज़, तो आप भी डाल लीजिएगा। मैंने चीज़ के क्यूब्स को अच्छे से स्प्रेड कर लिया था और फिर मैं यूज़ की। थोड़े से हरे धनिया डाल देंगे। इसी तरीके से मैंने बाकी sandwiches को भी तैयार कर लिया। चलिए अब इसको कुक कर लेते हैं। अब हम एक पैन ले लेंगे और पैन में हल्का सा बटर स्प्रेड कर देंगे, यानी कि थोड़ा सा बटर गर्म कर लेना है और sandwiches रख देंगे। मैं दो sandwiches एक बार में कुक कर रही हूँ। आप चाहें तो एक sandwiches एक बार में ही कुक करें क्योंकि इसे मेल्ट करना है तो आप फ्लेम को एकदम मीडियम टू लो रख कर इसे मेल्ट कीजिएगा क्योंकि इस पर चीज़ है। और मैं साइड से भी थोड़े थोड़े बटर डाल देती हूँ ताकि नीचे से ये तले से नहीं चिपके। अब इन sandwiches को ढक देंगे और पाँच मिनट तक आप लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे कुक कर लेंगे। अगर आपके पास माइक्रोवेव है तो आप उसमें ही इसे बेक कीजिएगा, वो ज़्यादा बेस्ट होगा, लेकिन मेरे पास नहीं है तो मैंने इसे पैन में कुक किया था और ये हमारी sandwiches एकदम तैयार है। ये देखिए कितना ज़्यादा चीज़ी अंदर से, कितना क्रीमी और सॉफ्ट है, ऊपर से बहुत ही अच्छा सा गार्लिक फ्लेवर है। तो बहुत ही ज़बरदस्त ये sandwiches बन के तैयार होती है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर आप चाहें तो ऊपर से थोड़ा सा बटर अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ये टोटली ऑप्शनल है और वैसे भी इसमें बहुत सारा बटर है तो काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है ये। तो मैं इसे काट कर दिखाती हूँ, अंदर से बहुत ही ज़्यादा क्रीमी चीज़ी और बहुत ही मज़ेदार एकदम माउथ मेल्टिंग रेसिपी है। मैंने इसमें chicken का इस्तेमाल किया था। अगर आप chicken इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो या फिर आप बॉयल एग के छोटे छोटे पीसेस काट कर यूज़ करें या फिर आप पनीर भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार sandwiches बनती है। अंदर का टेक्सचर बहुत सॉफ्ट होगा और ऊपर से थोड़ी सी क्रंचीनेस और बटर गार्लिक का बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर। उम्मीद करती हूँ कि मेरी ये रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो मेरे चैनल Tasty Meals Hindi को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। Take care to all of you. Bye.